तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का दो चैप्टर का क्वेश्चन आंसर नहीं करने वाले हैं। जी नहीं, आज के इस वीडियो में दो नहीं बल्कि चार चैप्टर का क्वेश्चन आंसर कंप्लीट होने वाला है। चैप्टर नंबर 14, 15, 16 एंड 17, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ठीक है ना। इन चारों चैप्टर का क्वेश्चन आंसर आज के इस वीडियो में कंप्लीट होने वाला है। जितना भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन इन चारों चैप्टर से आप लोगों के बुक में पूछे गए हैं वो सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट कराने वाली हूँ। तो वीडियो तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है और जैसा कि मैं आप लोगों को हमेशा कहती हूँ कि वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक कंप्लीट देखिएगा बिना स्किप किए, ताकि किसी भी तरह का डाउट, किसी भी तरह का क्वेश्चन, किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड आप लोगों के माइंड में ना रहे। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को पता ही है क्या करना है, वीडियो को लाइक और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना है, ठीक है ना। लाइक एक ही बार किया जाता है तो लाइक एक बार कर दे और जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास व्हाट्सएप ग्रुप जितने भी है वहाँ पर शेयर कर दें और हो सके तो स्टेटस ज़रूर लगा दीजिएगा, क्योंकि आज का ये वीडियो काफ़ी पावरफुल और यूज़फुल साबित होने वाला है आप सभी लोगों के लिए भी। और जितने लोगों के पास अगर आप लोग शेयर करेंगे हो सकेगा तो हमारे इस वीडियो से उनका भला हो, यानी वो उनके लिए भी ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल साबित होने वाला है। जितना ज़्यादा हो सके आप लोग शेयर करें, ठीक है ना। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए बिना देरी के आज के इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं और चैप्टर नंबर 14, 15, 16 और 17 इन चारों चैप्टर का सारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर कंप्लीट करते हैं। So now without any further delay let's go to start. तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि ये वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है जिसका आंसर एक ही लाइन में, मतलब एक ही शब्द में आप यूँ कह सकते हैं कि हो जाता है। तो ये चैप्टर नंबर 14 का है मुख्तसर तरीन सवालात, फिर उसके बाद से मुख्तसर तवील होगा, फिर 15 का मुख्तसर, फिर तवील और फिर 16, 17, इसी तरह करके वन बाई वन करके हम लोग कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो मुख्तसर तरीन में सबसे पहला सवाल है कि क्या खेती, एक मिनट रुक जाएँ, सबसे पहला सवाल है कि क्या खेती एक पाबंद नज़्म है, यानी कि खेती नाम का जो नज़्म है, कविता है, वो एक पाबंद नज़्म है? तो नहीं, खेती नाम का जो नज़्म है वो एक पाबंद नज़्म नहीं है, ये एक आज़ाद नज़्म है। देखिए दूसरा सवाल पूछ ही दिया गया है कि खेती की हैयत क्या है, तो खेती की हैयत आज़ाद नज़्म है, यानी कि खेती ये जो नज़्म है ये एक आज़ाद नज़्म है, याद रखिएगा, ये पाबंद नज़्म नहीं है। तीसरा सवाल है कि इस नज़्म के शायर कौन है, खेती नज़्म के शायर कौन है? तो शायर अमीक हनफी हैं। चौथा सवाल है कि और बढ़ने के मौक़े भी हमें देता है वक्त, क्या यह मिसरा नज़्म खेती से माखूज़ है, यानी कि क्या ये मिसरा, ये लाइन नज़्म खेती से लिया गया है? तो जी हाँ बिल्कुल, यह मिसरा नज़्म खेती से माखूज़ है, यानी कि नज़्म खेती से लिया गया है।
पांचवा सवाल है कि सब्ज़ को ज़र्रे बनाने की इजाज़त हमें कौन मरम्मत करता है? तो वक्त सब्ज़ को ज़र्रे बनाने की इजाज़त जो है ना हमें वक्त मरम्मत करता है। सूरज की किरणें की हम, सूरज की किरण की हमदमी में क्या वक्त हमें झूमने देता है? तो जी हाँ, सूरज की किरण की हमदमी में वक्त हमें झूमने देता है। सातवां सवाल है कि क्या तमाम इंसान वक्त की खेती है? तो जी हाँ, बिल्कुल, तमाम इंसान वक्त की खेती है। जिस तरह एक किसान फसल को बोता है और उसको काट लेता है, यानी कि जिस तरह इंसान खेती करता है उसी तरीके से वक्त इंसान की खेती करता है। वक्त भी इंसानों को बोता है, पालता है, ठीक है, बड़ा करता है, और जब इंसान की उम्र हो जाती है तो फसल की तरह वक्त भी इंसानों को काट लेता है, यानी कि इंसान की मौत हो जाती है। आठवां सवाल है कि क्या तमाम इंसान वक्त के लुकमे हैं? तो हाँ, वक्त के लुकमे हैं तमाम इंसान। क्या वक्त नज़्म खेती का मरकज़ी किरदार है? तो जी हाँ, नज़्म खेती का मरकज़ी किरदार वक्त ही है, ठीक है, यानी कि मेन कैरेक्टर। अब डायरेक्ट तवील सवालात हैं, यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन जिसका आंसर लंबा होगा, वन पेज में आप यूँ कह सकते हैं कि। तो सबसे पहला सवाल है कि हम वक्त की खेती किस तरह हैं, नज़्म खेती के हवाले से जवाब दीजिए। ये सबसे पहला क्वेश्चन है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि ज़ेर नज़र नज़्म खेती के शायर अमीक हनफी हैं। हैयती लिहाज से यह अमीक हनफी की आज़ाद नज़्म है। इस नज़्म में शायर ने वक्त की अहमियत व अफादियत व इफ़ादियत को बयान किया है। वक्त सिर्फ सुबह व शाम के गुज़रने का किस्सा नहीं है, बल्कि इंसानी ज़िंदगी को मुतहर्रिक करने का बड़ा आमल है। अभी तक आप अभी तक आप इब्तिदा व इर्तिक़ा और अंजाम की रूहानी तौजीहात से वाकिफ़ होते रहे हैं, लेकिन अमीक हनफी की इस नज़्म खेती में ज़ी हयात मखलूक की मादी तवज्जो माजी तौजीह पेश की गई है। इसे आप तवील अहदे पर तवील अहद पर सॉरी तवील अहद पर अहाता किया हुआ तजुर्बा भी समझ सकते हैं। नज़्म का एक हिस्सा बढ़ने और बनने से जुड़ा है तो दूसरा हिस्सा इंसानी ज़िंदगी के लाज़मी अंजाम से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर से रहेगा, बढ़ने और बनने से जुड़ा हुआ है तो दूसरा हिस्सा इंसानी ज़िंदगी के लाज़मी अंजाम से जुड़ा हुआ है। यानी कि नज़्म का जो पहला हिस्सा है, आधा हिस्सा, पहला हिस्सा, वो हमें बताता है कि वक्त हमें बढ़ने, आगे बढ़ने का मौका देता है, बढ़ने, फलने, फूलने, खेलने, ज़िंदगी में सक्सेस होने का मौका देता है। और वहीं दूसरे हिस्से में बताया गया है कि इंसान का जो अंजाम होता है वो मौत होता है, यानी कि आखिर में उसकी मौत हो जाती है। आप इस नज़्म को ज़ाहिरी तौर पर बड़ी आसानी से खेती बाड़ी का किस्सा समझ सकते हैं, लेकिन पहले ही मिसरे वक्त की खेती है हम में आया लफ्ज़ हम दर्ज बाला जुमले से हमारी तवज्जो हमारी तवज्जो हटा देता है। ज़िंदगी यहाँ नहीं ज़िंदगी यहाँ नई शुबाहत में ढली हुई नज़र आती है। आखिर के दो मिसरे जो हैं, हम बिला आखिर उसके लुकमे, हम बिला आखिर उसकी फसल, ठीक है। आखिरी मिसरों से यह साबित होता है कि हम तमाम लोग वक्त की खेती हैं। फसल तैयार हो जाए तो मामूल के मुताबिक इंसानों को वक्त का लुकमा बनना ही पड़ता है। वक्त का पूरा अमल दरअसल खुद उसके वजूद की बका के लिए ही होता है। इस नज़्म से यही हकीकत ज़ाहिर होती है। दूसरा सवाल है कि वक्त इंसानों को क्या मौका देता है, इस नज़्म की रोशनी में वाज़ेह कीजिए। यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि वक्त इंसानों को क्या-क्या मौका देता है। जवाब में लिखा गया है कि पेश नज़र नज़्म खेती अमीक हनफी की एक तजुर्बाती और मुशाहदाती नज़्म है। खेती बाड़ी जैसे मामूली चीज़ को अपनी नज़्म का मौजू बनाकर अमीक हनफी ने अपने अमीक तजर्बे का मुज़ाहिरा किया है। इंसानी ज़िंदगी में अमली व तजुर्बाती सतह पर वक्त इंसान का सबसे बड़ा उस्ताद है। कहा जाता है कि जो शख्स इस दुनिया में किसी के कहने सुनने से कोई बात नहीं सम, समझता है तो आखिर में ऐसे इंसान को वक्त अच्छी तरह समझा देता है। ये तो बात बिल्कुल सही है। इस दुनिया में किसी के कहने सुनने से अगर कोई इंसान बात नहीं समझता है तो आखिर में ऐसे इंसान को जो है ना वक्त बहुत ही अच्छी तरीके से समझा देता है। एक चीज़ और याद रखिएगा, जो गुरु होता है, गुरु और समय, ये दोनों आपको सिखाता है, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि गुरु आपको सिखाने के बाद परीक्षा लेता है, इम्तहान लेता है, लेकिन समय जो होता है ना आपका इम्तहान लेकर सिखाता है। ठीक है, ये दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। गुरु आपको सिखाने के बाद इम्तहान लेता है, लेकिन समय जो होता है ना ये भी आपको सिखाता है, लेकिन इम्तहान लेने के बाद ये सिखाता है। ठीक है, ये सबसे बड़ी बात है। शायर के मुताबिक वक्त इंसान को समझने और सुधरने का मौका भी देता है। ऐसा नहीं है कि अचानक किसी को दबोच लेता है। शायर कहता है कि हमारी कौत व हैसियत शब व रोज़ और मोहब्बत व नफ़रत वगैरह वक्त के लुक़मे हैं और यही वक्त हमारी ज़िंदगी के हुदूद भी हैं। इस नज़्म में यही साबित किया गया है कि वक्त हमें मौक़े देता है और फिर खुश भी होता है। दरअसल वक्त इस नज़्म का मरकज़ी किरदार है। वक्त के हाथों ही इंसान के मुक़द्दर का फ़ैसला होता है, एक ऐसा फ़ैसला जिसका नतीजा हमेशा फ़ना की शक्ल में ज़ाहिर होता है। इस तरह हम देखते हैं कि वक्त हमें उभरने और तरक्की करने का मौका तो ज़रूर देता है, लेकिन उसके बावजूद अगर हम उस मौके से फ़ायदा न उठाएँ तो यह हमारी समझ का कसूर है। तीसरा सवाल है कि वक्त खुश होता है, वक्त जो है खुश होता है क्यों, वक्त क्यों खुश होता है? तो जवाब में लिखा गया है कि अमीक हनफी की ज़ेर निसाब नज़्म खेती बज़ाहिर तो मामूली इन मामूली उन्वान के साथ एक आम सी नज़्म मालूम होती है, लेकिन फ़िक्र के लिहाज से ये एक फ़लसफ़ियाना नज़्म है। ये तो बात बिल्कुल सही है। नज़्म खेती, खेती इस कविता का नाम सुनकर ना बहुत सारे लोग सोचेंगे अरे खेती बाड़ी पर होगा ये, ठीक है, उतना अच्छा नज़्म नहीं होगा, उतना अच्छा कविता नहीं होगा, लेकिन जब इसको पढ़ा जाता है, इसी वजह से तो मैं आप लोगों को कहती हूँ डोंट जज a book by its cover. किसी भी किताब को उसको खो, उसके खोल से नहीं आंकना चाहिए, किसी भी इंसान को देख कर नहीं आंकना चाहिए कि वो इंसान बेकार होगा, वो उसकी हुनर और उसकी काबिलियत बताती है। उसी तरीके से ये खेती जो कविता है, इसका नाम सुनकर आप लोग ये डिसाइड नहीं कीजिएगा कि वाह ये बहुत ही बेकार कविता होगा, बिल्कुल नहीं, बहुत ही ज़बरदस्त ये कविता है। और इसमें इस कविता का जो मेन कैरेक्टर है वो वक्त, वो वक्त है, जो कि बताया गया इस नज़्म में कि हमारे लिए जिस तरीके से हम इंसान जो है ना फसल की खेती करते हैं, उसी तरीके से वक्त जो है वो हम इंसानों की खेती करता है। मतलब इतना जो है ना, इतना सेंस आप यूँ कह सकते हैं, पहले अमीक हनफी के दिमाग में आज से कई सौ साल पहले जो है ना इनके दिमाग में ये सारी बात कैसे आ गई, ये सबसे बड़ी बात है। मतलब कि अभी के जनरेशन के लोग जिस तरह सोचते हैं उस तरह के उस तरह की सोच जो है ना बहुत साल पहले अमीक हनफी में अमीक हनफी के दिमाग में आ गई, ये सबसे बड़ी बात है। और उन्होंने खेती पर इस तरह का नज़्म लिख दिया जो कि ये इतना मशहूर हुआ। इस नज़्म में शायर ने वक्त और इंसानी ज़िंदगी के फ़लसफ़े को बयान किया है। इंसानी ज़िंदगी की इब्तिदा व इर्तिक़ा और अंजाम की रूहानी तौजीहात वगैरह वक्त और इंसानी ज़िंदगी का फ़लसफ़ा है। इस नज़्म में रूहानियत से क़त नज़र करते हुए ज़ीरू जानदारों की मादी तौजीह पेश की गई है। इसे आप शायर की ज़ात का एक तवील मुद्दती तजुर्बा भी कह सकते हैं। नज़्म मजमूई मजमूई तौर पर दो हिस्सों में मुनक़सिम है, यानी कि दो हिस्सों दो हिस्सों में, दो भागों में बटा हुआ है। पहला हिस्सा ज़िंदगी के बनने और बढ़ने से मुतालिक है, तो दूसरा हिस्सा ज़िंदगी के लाज़मी अंजाम से मुतालिक है। यह नज़्म बज़ाहिर तो खेती बाड़ी का मामूली किस्सा नज़र आता है, लेकिन हकीकत में इस मुख्तसर सी नज़्म में शायर ने सिर्फ एक लफ्ज़ हम के ज़रिए ज़मीन के तमाम मखलूक़ात की नुमाइंदगी करते हुए वक्त और ज़िंदगी का फ़लसफ़ा समझा दिया है, पूरे वक्त और ज़िंदगी का फ़िलासफ़ी बता दिए हैं। अमली ज़िंदगी में हम वक्त के न, वक्त के पंजा में हर वक्त रहते हैं और वक्त की गर्दिश के मुताबिक चलने पर मजबूर हैं। इस नज़्म में इसी हकीकत को समझाने की कोशिश की गई है कि वक्त हमें पहले मौक़े देता है, फिर हमारी हिमा हम फिर हमारी हिमाकतों पर खुश होता है। वक्त दरअसल इस नज़्म का मरकज़ी किरदार है। मुक़द्दर के तमाम फ़ैसले वक्त के हाथों ही हुआ करते हैं और इन तमाम फ़ैसलों का नतीजा इंसान की फ़ना की शक्ल में सामने आता है। यही वह नुक्ता है जिस पर वक्त खुश होता है। अगला सवाल है सवाल नंबर चार कि क्या नज़्म खेती एक पुरअसर नज़्म है? तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि अमीक हनफी की ज़ेर निसाब नज़्म खेती फ़िक्री एतबार से एक पुरअसर नज़्म है। इस नज़्म में शायर ने वक्त के किरदार में रब्बानियत और क़हारियत की मुख्तलिफ़ शक्लों को उभारा है। एक तरफ तो यह वक्त इंसानों को एक ख़ास मरहले तक परवान चढ़ाता है और दूसरी तरफ वह उन्हें फ़ना के हवाले कर देता है। शायर इस हकीकत को बयान करता है कि हम तमाम इंसान इस वक्त की खेती हैं। फ़सल तैयार हो जाए तो मामूल के मुताबिक इंसानों को वक्त का लुकमा बनना ही पड़ता है। वक्त का पूरा अमल दरअसल वक्त का पूरा अमल दरअसल इसके खुद अपने वजूद के बका की पेश नज़र ही होता है और इस नज़्म में शायर ने इसी आफाकी हकीकत का इजहार किया है। हैयती लिहाज से यह आज़ाद नज़्म ग्यारह मिसरों पर मुश्तमिल है, जिसमें शायर ने इंसान की बका और उसकी फ़ना के मरहलों के साथ वक्त के बेपनाह क़ुव्वतों से हमें बड़े पुरअसर अंदाज़ में आशना कराने की कामयाब कोशिश की है। इस तरह हम कह सकते हैं कि नज़्म खेती मजमूई तौर पर एक पुरअसर नज़्म है। आगे बढ़ते हैं, पांचवा सवाल है कि दर्ज ज़ैल इक़्तिबास की तशरीह करें। यहाँ पर एक छोटा सा इक़्तिबास दे दिया गया है, यानी कि उसी नज़्म का चार लाइन उठा कर दे दिया गया है और इसका आप लोगों को मीनिंग बताना है कि आखिर इस चार लाइन का मतलब क्या हुआ, यानी कि तशरीह करना है। हाँ, मगर अंजाम कार काट लेता है हमें, हम बिलाखिर उस के लुक़मे, हम बिलाखिर उसकी फ़सल। इसी का आप लोगों को तशरीह करना है। तो देखिए जवाब में तशरीह किया गया है कि ज़ेर नज़र चार मिसरे अमीक हनफी की ज़ेर निसाब नज़्म खेती से माख़ूज़ है और इस नज़्म का आखिरी बंद है। इस बंद में शायर ने वक्त के किरदार में खुदा की रब्बानी और क़हारी ताकतों की को मुख्तलिफ़ शक्लों में उभारा है। एक तरफ़ तो यही वक्त है जो इंसान को एक ख़ास मरहले तक परवान चढ़ने का मौका देता है, फिर यही वक्त जो उन्हें इंसानों को मौत के हवाले भी कर देता है। गोया कि हम तमाम इंसान वक्त की खेती है, फ़सल तैयार हो जाए तो फितरत का तकाज़ा यह है कि उसको काट लिया जाए। इसी तरह इंसानों को भी फ़सल की हैसियत में वक्त का लुकमा बनना पड़ता है। नज़्म के इस बंद में इसी हकीकत का इजहार किया गया है कि इंसान की फ़ना और बका में वक्त की ताकत कार फरमा होती है। ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं अब अगले चैप्टर का, चैप्टर नंबर 15 का ये क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर सवालात से, यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन से। देखिए सबसे पहला सवाल है और सबसे इम्पोर्टेंट सवाल इस चैप्टर का कि अकबर इलाहाबादी ने अपने अपने नज़्म का उन्वान बर्क़ कलीसा क्यों रखा। जवाब में देखिए क्यों रखा। अकबर इलाहाबादी ने अपने नज़्म का उन्वान बर्क़ कलीसा इसलिए रखा कि उन्होंने अपनी शायरी में अमूमन तहज़ीब व तमद्दुन को अपनी तनकीद का हदफ बनाया है। इस नज़्म में भी उन्होंने अंग्रेज़ी तहज़ीब को ही हदफ मिला हदफ मलामत बनाया है। बर्क़ कलीसा के मानी होता है कलीसा की बिजली, इसलिए शायर अंग्रेज़ी मिस को बर्क़ से ताबीर करते हुए नज़्म का उन्वान बर्क़ कलीसा रखा है। यानी कि बर्क़ का मतलब होता है बिजली, कलीसा का मतलब होता है चर्च। चर्च की बिजली एक खूबसूरत लड़की को कहा गया है जिसका नाम है मिस, ठीक है ना। और इसी वजह से इस कविता का जो टाइटल है, इस नज़्म का जो टाइटल है वो है बर्क़ कलीसा। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल है कि मिस ने मुसलमानों के बारे में इस नज़्म में किन ख़यालात का इजहार किया है। तो जवाब में लिखा गया है कि मिस ने मुसलमानों के बारे में इस नज़्म में मुसलमानों के मज़हब परस्ती और इस्लामी तालीमात से नफ़रत और तास्सुब का इजहार किया है। ख़ास तौर से इस्लामी अहकाम, जिहाद और नमाज से उसने नफ़रत का इजहार किया है, इसलिए कि यह सब ऐसे इल्हामी अहकामात हैं जिनसे ईसाइयत पर कारी ज़रब पड़ती है, इसलिए खालिस इस्लाम से उसको नफ़रत है। यानी कि मिस नाम की जो वो लड़की रहती है वो मुसलमानों से सख्त नफ़रत करती है।
ठीक है। और उसके बाद से जब शायर जाकर उस मिस नाम की लड़की से अपने मोहब्बत का इजहार करते हैं तो फिर वो लड़की क्या कहती है, फिर शायर क्या कहते हैं, वो सारा चीज़ आप लोगों को ऑलरेडी बताया जा चुका है और उसी बेस पर ये सारा क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए तीसरा सवाल क्या है कि इस नज़्म में शायर ने मिस्र के रूबरू मुसलमानों के बारे में क्या कहा है। तो जवाब में लिखा गया है कि इस नज़्म में शायर ने मिस्र के रूबरू मुसलमानों के बारे में उनकी बदहाली, मज़हब बेराह, मज़हब से बेराह रवि को तंज़ी अंदाज़ में पेश किया गया है। शायर ने मुसलमानों के बुज़ुर्गान दीन, औलियाए अल्लाह, सहाबा कराम और पैगम्बरों के वाक़यात की तरफ इशारा करते हुए मौजूदा दौर के मुसलमानों को गैरत दिलाने की कोशिश की है। ठीक है, यानी कि मुसलमानों के बारे में जो मिस है वो शायर से क्या कहते हैं, उनकी बदहाली, उनके मज़हब से बेराह होने का जो है ना इजहार करती है। आगे बढ़ते हैं, चार नंबर सवाल है कि शायर की किस बात पर मिस हंस कर नहीं बोलती है, उस मौके पर वह शायर से क्या कहती है। तो शायर ने जब बर्क़ कलीसा में जाकर अंग्रेज़ी मैम से अपनी मोहब्बत का इजहार किया और इज़्ज़त व दौलत व मज़हब को उसके हुस्न पर निसार करने की बात कही तो वह मस, वह मिस हंसने के बजाय त्यूरी चढ़ाकर मुसलमानों से नफ़रत का इजहार किया। इस गुफ्तगू के रावी तो खुद शायर हैं, लेकिन वह मुसलमानों के मज़हब के नुमाइंदे के तौर पर मिस से मुखातिब होते थे। पांचवा सवाल है कि नज़्म बर्क़ कलीसा के ज़रिए शायर हमें क्या बताना चाहता है। तो नज़्म बर्क़ कलीसा के ज़रिए शायर हमें यह बताना चाहता है कि इस्लामी तहज़ीब व सफ़ाक़त इतनी सॉरी सकाफ़त इतनी पसमानदा हो चुकी है और मुसल और मुस्लिम नौजवान मज़हब से इतने दूर हो चुके हैं कि आज के नौजवान महबूब की खुशनुदी और आर्जी मोहब्बत के लिए अपने दीन व ईमान को छोड़ने को तैयार हो जाते हैं। ये इस्लामी तहज़ीब व तमद्दुन के दिवालियापन पर एक तरह का तंज़ है, यानी कि अभी के मुसलमान जो है ना पहले के मुसलमान की तरह नहीं रहे। पहले के मुसलमानों के अंदर वो नारे तकबीर लगाने का जोश, जुनून, वो जज्बा हुआ करता था। अभी के जो मुसलमान हैं ना वो सिर्फ इश्क और मोहब्बत में डूबे पड़े हैं, ठीक है ना। और इसी वजह से अब वो मिर्ज़ा गालिब की तरह शेर व शायरी कर रहे हैं। अब उनके अंदर इतनी ताकत नहीं है कि वो नारे तकबीर का नारा लगा सकें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तवील सवालात यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है। यहाँ से सबसे पहला सवाल है कि बर्क़ कलीसा का खुलासा तहरीर कीजिए, यानी कि जो कविता है बर्क़ कलीसा इसका खुलासा करना है कि आखिर इस नज़्म में क्या बताया गया है। तो देखिए तवील सवालात है, लॉन्ग टाइप तो लॉन्ग आंसर भी होगा। जवाब में लिखा गया है कि नज़्म बर्क़ कलीसा अकबर इलाहाबादी का एक तंज़िया व मज़ाहिया नज़्म है। इस नज़्म में बर्क़ कलीसा को शायर ने अलामती तौर पर पेश किया है। कलीसा की बिजली यानी अंग्रेज़ों की लड़कियों को उन्होंने बर्क़ से ताबीर किया है, जिसके शिकार मुसलमानों के नाआक़िबत अंदेश इश्क को पेश किया है। चुनांचा फरमाते हैं कि एक दिन कलीसा में गए तो एक हुस्न व जमाल की नमूना मिस से दो चार हो गए। फिर उस मिस के हुस्न व जमाल और सरापा के पैकर तराशी करते हुए उसके चाल ढाल, नाज व अंदाज़, गुफ्तगू और बेपनाह हुस्न का तज़किरा है। यहाँ तक कि शायर ने अपने दिल की बेकरारी का भी इजहार किया है। फिर मिस से इजहार इश्क भी फरमाते हैं, यानी कि अपने इश्क का इजहार भी कर देते हैं उस मिस नाम की लड़की के सामने। मिस हंसने के बजाय त्योरी चढ़ाकर मोहब्बत की कबूलियत के बजाय पूरी मुस्लिम कौम को हदफ तनकीद बनाते हुए इस्लाम और उसके उसूल व नज़रियात पर सख्त तनकीदी करती है। यानी कि इस्लाम मुसलमानों से और इस्लाम धर्म से अपने इस्लाम धर्म से और मुसलमानों से नफ़रत का इजहार करती है। शायर मिस के तमाम खुराफात को खामोशी से सुन लेता है। फिर इस्लामी तहज़ीब और मुसलमानों के खोखलेपन इस्लाम का रोना रोते हुए मिस के सामने कहता है कि अब मुसलमानों में पहली सी इस्लामी जोश व हिम्मत व गैरत नहीं रही और यह कि आज का मुसलमान सिर्फ नाम का मुसलमान रह गया है और ख़ुद को भी इसी हैसियत से मिस के सामने पेश करता है। यहाँ तक कि अपने इस्लाम को किस्से माजी तक कह देता है। इस बात को सुनकर वह मिस मुस्कुराती है और फिर रजामंदी का इजहार करती है। यानी कि जब शायर बताते हैं कि अभी के मुसलमान पहले के जैसे नहीं रहे, तब जाकर उस मिस को समझ में आता है कि अच्छा ये जो किस्सा है ये माजी का है, पहले के मुसलमान ऐसे थे। ठीक है, देखिए दूसरा सवाल है कि अकबर इलाहाबादी की शायरी के मुतालिक आप क्या जानते हैं, बताइए। जवाब में लिखा गया है कि उर्दू शायरी ख़ुसूसन नज़्म निगारी की तारीख़ में अकबर इलाहाबादी को एक अहम मकाम हासिल है। उन्होंने आम रिवायत से अलग हटकर तंज़ व मज़ाह और ज़राफ़त को अपनी शायराना शायराना अफ़कार के इजहार का वसीला बनाया। अकबर इलाहाबादी पुराने तमद्दुन और पुराने निज़ाम के कदरदान थे। वह अंग्रेज़ियत के नाम पर नए तमद्दुन और नए निज़ाम की ख़ामियों को देख रहे थे। अंग्रेज़ी तमद्दुन ने अभी अपना पूरा जादू शुरू नहीं किया था। अकबर मुसलमानों की अज़मत रफ्ता को हसरत भरी निगाहों से देख रहे थे। हर तरफ नई तहज़ीब की परा हर तरफ नई तहज़ीब की पुरागंदगी बहुत तेज़ी से फैल रही थी। अकबर चूँकि अंग्रेज़ों की मुलाज़मत में थे, इसलिए अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ खुलकर अपनी बात कह सकते थे, लिहाजा उन्होंने तंज़ व मज़ाह का रास्ता अपनाया। अकबर इलाहाबादी मशरिकी तहज़ीब व तमद्दुन के आशिक थे। वह क़यामत परस्त हैं और नई तहज़ीब, नई तालीम, नए मुआशरे, नए ख़यालात और नए अखलाक के सख्त मुखालिफ हैं, क्योंकि वह नई तहज़ीब की तरवीज में तखरीब के आसार महसूस करते हैं। वह मगरिबी तहज़ीब के बढ़ते हुए सैलाब को रोकना चाहते थे। अकबर की शायरी में नुक्ता नुक्ता अकबर की शायरी में नुक्ता एक मिनट, यहाँ पर नुक्ता सजी, यहाँ पर थोड़ा सा गलत टाइप हुआ है, नुक्ता चीनी हो सकता है, यहाँ पर थोड़ा गलत टाइप हो गया, इसको चलिए इसको कोई बात नहीं, इसको छोड़ दिया जाता है। तख़य्युल में तेज़ी थी। वह आसानी से ऐसे मज़ामीन तक पहुंच जाते हैं जिसका किसी को वहम व गुमान तक नहीं होता। वह तंज़ व मज़ाह के पैराए में मामूली बात को गैर मामूली बनाकर पेश करते हैं। मजमूई तौर पर अकबर की शायरी एक ज़रीफ़ाना शायरी है जिसमें अकबर ने तंज़ व मज़ाह के पर्दे में कौम को एक नया पैगाम दिया है। तीसरा सवाल है कि नज़्म बर्क़ कलीसा की शायराना खूबियाँ बयान कीजिए। क्या क्या विशेषताएँ हैं आप लोग को बताना है। जवाब में लिखा गया है कि अकबर इलाहाबादी का शुमार उर्दू नज़्म के नुमाइंदा शायर शुअरा में होता है। बर्क़ कलीसा उनकी बेहतरीन नज़्मों में से एक है। अकबर इलाहाबादी की शायरी में अमूमन और उनकी नज़्मों में ख़ुसूसन अंग्रेज़ी तहज़ीब व तमद्दुन की हदफ मलामत बयान किया बयान गया है बनाया गया है। उस नज़्म का उस नज़्म कालिब व लबाब भी तकरीबन यही है। इस नज़्म की इब्तिदाई चंद अशार में बहुत ही दिलकश अंदाज से एक अंग्रेज़ी मैम के हुस्न की तारीफ़ की गई है, लेकिन उस तारीफ़ के पर्दे में भी तंज़ का निश्तर कार फरमा नज़र आता है। इस नज़्म में शायर ने मुसलमानों की बदहाली और मजहबी बेराह रवी को तंज़िया अंदाज़ में पेश किया है और उस तंज़ के ज़रिए मुसलमानों को गैरत दिलाने की कोशिश की है। ठीक है, यानी कि उस मिस नाम की लड़की को एक तरह से नमूना बनाकर, एक तरह से ज़रिया बनाकर मुसलमानों को ये पैगाम दिलाने की कोशिश की है शायर ने कि अभी के मुसलमान पहले के मुसलमान के जैसे नहीं रहे। इस नज़्म के शायर मुसलमानों के दिलों में एक नई रोशनी भरने की कोशिश किया है। वह ऐसे मुसलमानों को हदफ मलामत बनाते हैं जो अंग्रेज़ी तहज़ीब को ही सब कुछ समझते हैं। इस नज़्म के अहम शायराना खूबी यह है कि बज़ाहिर एक छोटी सी दास्तान इश्क करके मुस्लिम मुआशरे के खोखलेपन को तश्त अज़ बाम किया है कि आज के लोग किस तरह आर्जी मोहब्बत और महबूब के लिए अपने दीन व मज़हब को भी खैरबाद कहने के लिए तैयार हो जाते हैं। मुख्तसर यह है कि इस नज़्म के ज़रिए अकबर इलाहाबादी ने कौम मुस्लिम के इसलाह का काम किया है। तो ये हो गया आंसर। चार नंबर क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल गलत मिसरों को दुरुस्त कीजिए। यहाँ पर गलत मिसरा दिया गया है, इसको आप लोगों को सही करना है। सबसे पहला क्या है, रात उस मिस से गिरजा में हुआ मैं दो चार। नहीं, ऐसा नहीं है। सही जो मिसरा है, सही लाइन वो है कि रात उस मिस से कलीसा में हुआ मैं दो चार। ठीक है, ये सही लाइन है। उसी तरीके से तू अगर अहद वफ़ा खोल के मेरी हो जाए, नहीं, तू अगर अहद वफ़ा बांध कर मेरी हो जाए। और हमले सरहद पर किया करते हैं गाज़ी बनकर, सब के सब आप ही पर पढ़ते हैं सुबहान अल्लाह, और मेरे इस्लाम को अब किस्सा माजी समझो, ये दुरुस्त जुमला है, यानी कि सही मिसरा है। अब देखिए पांचवा सवाल है कि इस नज़्म से कम अज़ कम पांच तराकीब चुन कर लिखिए। तो लिख दिया गया है, पहला है मुबालगा, दूसरा है तजाहुल आरफाना, तीसरा है तशबीह, चौथा है तलमी और पांचवा है किनाया। छठा क्वेश्चन कि इस नज़्म से पांच मुशद्ददुल अल्फाज तलाश करके लिखिए। तो पहला है तबस्सुम, दूसरा है किस्सा, तीसरा है मज़म्मत, चौथा है लज्जत और पांचवा है अल्लाह। सातवां क्वेश्चन है कि नीचे दिए गए अल्फाज को इस तरह इस्तेमाल कीजिए कि उनकी जिनसियत ज़ाहिर हो जाए, यानी कि पता चले कि वो लफ्ज़ स्त्रीलिंग है, यानी कि वो मुज़क्कर है या फिर मुअन्नस। पहला है ज़ुल्फ़, तो ज़ुल्फ़ जो है ना ये तानीस है, यानी कि ये एक स्त्रीलिंग है। तेरी ज़ुल्फ़ सयाह है, यानी कि एक मुअन्नस लफ्ज़ है। तकरीर, आपकी तकरीर अच्छी है, आपका तकरीर नहीं, आपकी तकरीर, आपकी तकरीर अच्छी है, ठीक है, आपकी तकरीर अच्छी है, अच्छा है नहीं अच्छी है, यानी कि तकरीर ये जो लफ्ज़ है ये एक मुअन्नस लफ्ज़ है। उसी तरीके से बुलबुल, बुलबुल का उड़ना अच्छा है, बुलबुल का उड़ना अच्छी है, ऐसा सूट कर रहा है? नहीं सूट कर रहा है, यानी कि जो सही जिनसियत ज़ाहिर हो रही है वो ये है कि बुलबुल जो है एक मुज़क्कर है, यानी कि ये पुलिंग है, बुलबुल का उड़ना अच्छा है। शज्र तानिस या शज्र ममनू है, यानी कि शज्र जो है ना ये एक मुअन्नस लफ्ज़ है। उसी तरीके से यहाँ पर देखिए लिखा गया है किस्सा, किस्सा ये एक लफ्ज़ जो है ये मुज़क्कर है, यानी कि पुलिंग है। जैसे कि रुस्तम और सोहराब का किस्सा बहुत पुराना है। गेसु मुज़क्कर है, तेरा गेसु चमकदार है। जौहर, एटम का जौहर मौजूद है, ठीक है, तो ये मुज़क्कर है। उसी तरीके से इज़्ज़त है, तुम्हारी इज़्ज़त बर्बाद हो गई। और सरहद, ये मुज़क्कर है, पाकिस्तान का सरहद महफूज नहीं है। नज़ाकत, ये मुअन्नस है, आप मामले की नज़ाकत को नहीं समझते हैं। और उसी तरीके से है उन्स, ये भी एक मुज़क्कर है, यानी कि पुलिंग है। जानवरों से तुम्हारा उन्स काबिल तारीफ़ है, ठीक है। तो चैप्टर नंबर 15 हो गया। अब यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर 16 का, ठीक है। सबसे पहला सवाल है कि मुतशायर उर्दू का जनाजा आखिर किस तरह निकालेगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ऑलरेडी आप लोगों को चैप्टर पढ़ाया ही गया है। देखिए जवाब में लिखा गया है कि ज़ेर नज़र नज़्म मुतशायर में मुतशायर उर्दू का जनाजा इस तरह निकालेगा कि वह ख़ुद तो शायर नहीं, दूसरों का कलाम सिरका करके या ख़रीद कर शायर बनता फिरता है, हमेशा गिरगिट की तरह रंग बदलता रहता है। ऐसे लोग तो अदब के लिए बासे नंग होते हैं, वो अपने चेहरे पर ज़राफ़त का गाज़ा मल लेते हैं और अपनी अपनी जहालत से ज़राफ़त के पर्दे में उर्दू का जनाजा निकालते हैं। तो इस तरीके से जो मुतशायर है वो उर्दू का जनाजा निकालेगा। दूसरा सवाल है कि ममूले ने शाहीन का चोला बदल लिया, इससे शायर क्या कहना चाहता है। तो ममूले ने शाहीन का चोला बदल लिया, इससे शायर यह कहना चाहता है कि मुतशायर ने शायर का चोला बदल लिया। मतलब यह है कि ममूले को मुतशायर से ताबीर किया गया है और शाहीन को असल शायर से ताबीर किया गया है। यानी कि किसी अदबी महफ़िल में मुतशायर ने किसी से कलाम ख़रीद कर अरबाब ज़ौक़ से वाहवाही लूट लिया और लोगों में गलत फहमी गलत फहमी फैलाकर असल शायर बन गया। तीसरा सवाल है कि इस नज़्म में जिन शहरों और मुल्कों के नाम आते हैं उन्हें तरतीबवार लिखिए, साथ ही मुल्कों की राजधानियाँ भी लिखिए। तो जवाब में लिखा गया है कि शहरों के नाम धनबाद, झरिया, पटना, दिल्ली, पूना, पेरिस, लंदन और मुल्कों के नाम कनाडा, दोहा, कतर, शिकागो। ठीक है।
चौथा सवाल है कि मुतशायर खुद को खोटा सिक्का क्यों कह रहा है? तो मुतशायर खुद को खोटा सिक्का इसलिए कह रहा है कि वह असल शायर तो नहीं है, दूसरे शुरा से कलाम ख़रीद कर या किसी कदीम शायर के दीवान से चंद गज़ल सिरका करके अदबी महफ़िलों में पढ़ लेता है और शायर की हैसियत से अपना तारुफ़ करा लेता है। लेकिन अगर उसे बर्जिस्ता अशआर कहने के लिए कह दिया जाए तो उसकी सारी कलई खुल जाएगी, इसीलिए वो अपने आप को खोटा सिक्का कहता है। ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर पाँच है कि किया ज़बह गैरत को बनकर कसाई और कली, एक मिनट, कली नहीं और मिली है, यहाँ पर मिली रहेगा। देखिए यही होता है उर्दू टाइपिंग में, कली के मिली के जगह कली टाइप हो गया है, ठीक है। मिली है मुझे दोस्त बेज, दोस्त नहीं दौलत, यहाँ पर दौलत रहेगा। ली है मुझे दौलत बेज़मीरी का मतलब बयान कीजिए। तो जवाब में लिखा गया है कि किया ज़बह गैरत को बनकर कसाई का मतलब यह है कि अगर गैरत रहेगी तो मुतशायर शायर नहीं बन पाएगा, यानी कि गैरत उसे शायर बनने नहीं देगा। इसीलिए मुतशायर ने गैरत को इस तरह ज़बर इस तरह ज़बह कर डाला कि फिर दोबारा उसका एहसास ही नहीं हो। मिली है मुझे दौलत बेज़मीरी का मतलब यह है कि अगर गैरत और ज़मीर इंसान के दिल में ना हो तो दुनिया में कुछ भी कर सकता है, इसलिए बेज़मीरी भी एक किस्म की दौलत है। इसी दौलत की बुनियाद पर ही लोग मुतशायर बन जाते हैं। छठा सवाल है कि अदब के लिए खुद को बास नंग मुतशायर क्यों कह रहा है, बताइए। तो मुतशायर अदब के लिए खुद को बास नंग इसलिए कह रहा है कि दूसरों का कलाम ख़रीद कर या सिरका करके शायर तो बन गया है, लेकिन कभी कभी उसका ज़मीर ज़िंदा हो जाता है तो उसे अपनी कम मायगी का एहसास होने लगता है। उन्हें लम्हात में उन्हीं लम्हात में मुतशायर अपने आप को अदब के लिए बास नंग समझता है। आगे बढ़ते हैं, तवील सवालात यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है। सबसे पहला सवाल है कि नज़्म मुतशायर के लिखने का मकसद क्या है, इसको लिखने का मकसद आप लोगों को बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि नज़्म मुतशायर उन्वान से नज़्म लिखने का मकसद इसके शायरी ज़फ़र इसके शायर ज़फ़र कमाली का यह है कि समाज में बातिल क़ुव्वतों को समाज के सामने नंगा करना और उसे खुद एहतसाबी पर मजबूर करना। इस नज़्म में ज़फ़र कमाली ने शायरी से बेखबर होने के बावजूद शेर व अदब के नाम पर खाने कमाने वाले एक किरदार को तख्ता मश्क बनाया है। यह हमारे समाज का ऐसा जाली किरदार है जो सही और हकदार लोगों के मवाक़ तरह तरह के हथकंडों और साजिशों से छीन लेता है। हकदार खाली हाथ रह जाते हैं और नाहक या बातिल क़ुव्वतों को सब कुछ मिल जाता है। नज़्म का उन्वान मुतशायर है, यानी ऐसा शख्स जो खुद शायर नहीं, खुद शेर नहीं कहता हो, यानी कि वो शायर ना हो, लेकिन समाज में शायर की हैसियत से अपने आप को पेश करने में कामयाब हो गया है। यह बात सिर्फ शेर व अदब तक महदूद नहीं, बल्कि ज़िंदगी के तमाम शोबों में ऐसे बनावटी लोग मरकज़ी और अहम मकाम तक पहुंच गए हैं और अच्छे और सच्चे हाशिए पर डाल दिए गए हैं। इसी तरह यह नज़्म हमें एक समाजी बीमारी की तरफ मुतवज्जह करती है और अच्छे और सच्चे लोगों का हक मारने वालों को मुजरिम करार देती है। छठा नहीं सॉरी दूसरा सवाल है कि शेर शेर नहीं कहने के बावजूद किन बातों के सबब मुतशायर की शोहरत और अहमियत कायम हुई, बयान कीजिए। तो जवाब में लिखा गया है कि शेर नहीं कहने के बावजूद मुतशायर की शोहरत और अहमियत इसलिए कायम हो गई कि वह शायरों की खुशामद और चापलूसी करता रहता है, शायरों को दावतें करता रहता है, शायरों और बड़े लोगों के सामने बिल्ली की तरह म्याऊं म्याऊं करता रहता है। उसकी शायरी के चिराग में अगरचे तेल नहीं है, फिर भी हर अदबी महफ़िलों में बुलाया जाता है। अपनी उन्हीं खसूसियत के वजह से मुतशायर हमेशा शहरी सफ़र में रहता है, यहाँ तक कि मुल्क से बाहर का भी सफ़र किया करता है। वह झरिया, धनबाद, दिल्ली, पूना होते हुए पेरिस और लंदन भी पहुँच जाता है। जी हजूरी और खुशामद में वह कभी नहीं थकता है। गैरत को ख़त्म कर चुका है। शायर नहीं होने के बावजूद वह शायर बना फिरता है और अपने आप को अदब की दुनिया का सिकंदर समझता है। अगर उसका बस चले तो वाही की पूंजी उड़ा ले, यहाँ तक कि अकबर अकबर इलाहाबादी के दीवान तक पर कब्ज़ा कर ले। मुख्तसर यह है कि मुतशायर शायर नहीं होने के बावजूद चापलूसी, खुशामद, झूठ और मक्कारी जैसी खसूसियात की बिना पर समाज में अपनी शोहरत और अहमियत कायम कर लेता है। तीसरा सवाल है कि असली शायर नकली शायर के मुकाबले में हालात की सितम ज़रीफ़ियों का किस तरह शिकार है, वाज़ेह कीजिए। तो असली शायर नकली शायर के मुकाबले में मुकाबले हालात की सितम ज़रीफ़ियों का शिकार इसलिए हो जाता है कि वह नकली शायर वाला हथकंडा और हरबा इस्तेमाल नहीं कर पाता। हकीकत तो यह है कि असली शायर नकली शायर वाला हरबा अपनाने से बिल्कुल कासिर है, यानी वह ना तो खुशामद कर सकता है, ना चापलूसी कर सकता है और ना गैरत के ख़िलाफ़ कोई कदम उठा सकता है। इसलिए वह गोशा नशीनी की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हो जाता है, जबकि नकली शायर अपनी खुशामद और चापलूसी की बदौलत हर अदबी महफ़िल में पहुँच कर किसी असली शायर की गुर्बत व इफलास का फ़ायदा उठाकर ऊँचे दामों में उसका कलाम ख़रीद लेता है, उसे बड़े बड़े मुशायरों में पढ़ता है और अहल वाला अहल अलम व दानिश से खूब वाहवाही लूटता है। यहाँ तक कि उस ख़रीदे हुए कलाम को अपने नाम से मंसूब कर लेता है, उस पर तज़मीन लिखवाता है, पैरोडी लिखवाता है और रुपए के ज़ोर पर बड़ा शायर बन जाता है। दुनिया यही समझती है कि वह ऊँचे दर्जे का शायर है।
चौथा सवाल है कि मुतशायर क्या ख़ुद की तजारत कर रहा है या ज़बान व अदब की खिदमत अंजाम दे रहा है? नज़्म के हवाले से जवाब दीजिए। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि मुतशायर कभी उर्दू की खिदमत अंजाम नहीं दे सकता है। क्यों? क्योंकि ये असली शायर तो है नहीं। उर्दू की खिदमत सिर्फ असली शायर अंजाम दे सकता है। मुतशायर चूँकि असली शायर नहीं होता है बल्कि नकली शायर होता है, इसलिए वह उर्दू की तजारत तो कर सकता है लेकिन उर्दू की खिदमत कभी नहीं अंजाम दे सकता। नज़्म मुतशायर के हवाले से भी मुतशायर उर्दू की तजारत करके अपनी अहल व अयाल की खिदमत तो अंजाम दे सकता है लेकिन उर्दू की खिदमत अंजाम नहीं दे सकता। मुतशायर दरअसल शायर तो होता नहीं है, वह नकली शायर होता है और खुशामद, चापलूसी और मक्कारी के ज़रिए दौलत का सहारा लेकर वक्ती तौर पर अपने आप को शायर की हैसियत से मुतारफ़ कराने में कामयाब हो जाता है। इस तरह वह उर्दू की खिदमत अंजाम न देकर उर्दू के नाम पर तजारत करता है और उसमें वह वक्ती तौर पर कामयाब भी है। दूसरी तरफ असली शायर जो गुर्बत का शिकार होकर अपने कलाम को फ़रोख्त करने पर मजबूर हो जाता है, ख्वाह उसका कलाम नकली शुअरा के नाम से ही क्यों न छप जाए, फिर भी वह अपनी शायराना सलाहियतों को बरूए-कार लाकर अशार की तख्लीक़ में मसरूफ़ रहता है और उर्दू अदब व शायरी के सरमाए में इज़ाफ़ा करता रहता है। इस तरह अगर गौर से देखा जाए तो असली शायर ही दरअसल उर्दू की खिदमत अंजाम देता है। आगे बढ़ते हैं। पांचवा सवाल है कि दूसरों से कलाम हासिल करने के लिए मुतशायर कौन कौन से तरकीब करता है, उसे बयान कीजिए। इसका आप लोग आंसर आसानी से बना सकते हैं, मतलब खुद से लिख सकते हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। देखिए जवाब में लिखा गया है कि दूसरों से कलाम हासिल कर लेने के लिए मतलब सॉरी दूसरों से कलाम हासिल करने के लिए मुतशायर अजीब व गरीब हरकत करता है। अगरचे उसकी शायरी के चिराग में तेल नहीं होता, लेकिन वह खुशामद और चापलूसी और मक्खनबाजी जैसे फ़न को बरूए कार लाता है। यहाँ तक कि असली शुअरा को पुलाव की दावत पर भी बुलाता है। चापलूसी भी कुछ ऐसी फ़नकारी के साथ करता है कि ममदूह को एहसास तक नहीं गुजरता है और वह नकली शायर हर महफ़िल में बुलाया जाता जाने लगता है। यहाँ तक कि सफ़र करके वह दूर दूर के मुशायरों में भी शिरकत कर लेता है। झरिया, धनबाद, दक्कन, पूना, दिल्ली होते हुए दोहे कतर तक पहुँच जाता है। उसकी परवाज़ यहीं तक ख़त्म नहीं होती, वह वह खिलजी ममालिक होते हुए पेरिस, लंदन, यहाँ तक कि अमेरिका के शिकागो और कनाडा भी पहुँच जाता है।
मज़कूरा बाला करतबबाजी के ज़रिए वह शायर न होते हुए भी शोहरत व इज़्ज़त के आसमान पर पहुंच जाता है और दूसरों से कलाम हासिल करके अपने नाम से मंसूब कर लेता है और मक्कारी व अय्यारी से थोड़ी देर के लिए असली शायर बन जाता है। छठा सवाल है कि खाली जगहों को मुनासिब अल्फाज से पुर कीजिए, यानी कि भरना है। मुक़द्दर में उनके न, मुक़द्दर में उनके शिकागो न लंदन, यहाँ पर शिकागो रहेगा, यहाँ पर लंदन रहेगा, ठीक है। किया यहाँ पर देखिए मुक़द्दर में उनको न, यहाँ पर पहले शिकागो उसके बाद से लंदन। जहान अदब का सिकंदर बना हूँ, फ़िज़ाओं में उड़ता है पिचका गुब्बारा, यहाँ पर रहेगा फ़िज़ाओं में उड़ता है पिचका, यहाँ पर पिचका रहेगा, पिचका गुब्बारा। यह सच है, यह सच है कि बाद, यह सच है कि हारी हुई, यहाँ पर हारी हुई रहेगा। यह सच है कि हारी हुई जंग हूँ मैं, खुशामद की मैं दाल था जो गल गया हूँ, यहाँ पर जो रहेगा, वही बात, वही आंसर यहाँ पर लिख दिया कि खुशामद की मैं दाल था जो गल गया था, गल गया हूँ, ठीक है। सातवां सवाल है कि मुंदरजा ज़ैल मिसरों की सही तरतीब तैयार कीजिए, सही तरीके से तरतीब लिखना है। जो अफसर है उनसे दुगना दूना कमाता हूँ, अमीरी में अमीरी में करने लगा हूँ फ़कीरी, ये इस तरह नहीं, ये उल्टा पुल्टा लिख दिया गया है, इसको सही तरीके से तरतीबवार लिख कर देखिए यहाँ पर तैयार किया गया है। जो अफसर हैं उनसे कमाता हूँ दूना, फ़कीरी में करने लगा हूँ अमीरी, गलत फहमियों का अजब रंग घोला, चले बस तो वाही की पूंजी उड़ा लूँ, हर रोज़ सत्तर कुएँ झाँकता हूँ। ये सही मिसरा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये लास्ट चैप्टर है, चैप्टर नंबर सेवनटीन। पहला सवाल है कि नज़्म हम नहीं जानते में शायर ने ज़िंदगी को नाकाबिल तरसील हकायत क्यों किया है? तो नज़्म हम नहीं जानते में शायर ने ज़िंदगी को नाकाबिल तरसील हयात इसलिए कहा है कि शायर इस नज़्म के पहले हिस्से में तन्हाई महसूस करता है और अपने गैर यकीनी मुस्तकबिल से मायूस नज़र आता है और फ़िक्र की दरिया में गर्क होकर सोच रहा है कि न जाने मेरा मुस्तकबिल कैसा होगा। इस फ़िक्र के आलम में मुस्तकबिल के अंदेशे से घबरा कर वह कह उठता है कि हम नहीं जानते कि मेरा मुस्तकबिल क्या है, इसलिए ज़िंदगी की एक हकायत है कि जिसकी तरसील मुमकिन नहीं है। दूसरा सवाल है कि इस नज़्म के पहले हिस्से में शायर ने क्या बातें कही हैं? हम नहीं जानते नज़्म के पहले हिस्से में शायर ने अपनी तन्हाई का शिकवा करते हुए अपने गैर यकीनी मुस्तकबिल का इजहार किया है। शायर कहता है कि इंसान की हैसियत से अपने मुस्तकबिल के बारे में सोचता हुआ नज़र आता है। वह अपने मुस्तकबिल के बारे में सोच कर मायूस हो जाता है कि क्योंकि हो जाता है कि क्योंकि उससे आने वाले कल के बारे में अंदेशा है और वह कह उठता है हम नहीं जानते। उस एक छोटे से जुमले के ज़रिए शायर ने ज़िंदगी की पेचीदगी और उसके मसाइल को बालवास्ता तौर पर पेश किया है।
तीसरा सवाल है कि ए बहर ए जद अमजद से मुखातिब होकर शायर ने किन ख़यालात का इजहार किया गया किया है? तो नज़्म हम नहीं जानते में शायर जहाँ पहले हिस्से में मायूसी की कैफ़ियत से दो चार था, नज़्म के दूसरे हिस्से में शायर की कैफ़ियत बदल जाती है। इस हिस्से में शायर के अंदर उम्मीद की किरण नज़र आती है, उसे ज़िंदगी से कुछ उम्मीद वा उम्मीदें वाबस्ता होने लगती हैं, उसे कुछ होने का एहसास होता है। वह तन्हाई में जो बातें सोच रहा है अब वह उससे अलग सोचता है और कहता है कि या यहाँ इतना यह इतना मालूम है जिससे उसके अंदर उम्मीद की लहर दौड़ जाती है। अब यहाँ से तवील सवालात स्टार्ट हो रहा है, यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोगों को एक पेज में लिखना होगा, यानी कि लंबा आंसर आप लोगों को लिखना पड़ेगा क्योंकि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है और लास्ट चैप्टर का है। तो सबसे पहला सवाल है कि हम नहीं जानते हम नहीं जानते में शायर, नज़्म हम नहीं जानते में शायर ने किन ख़यालात का इजहार किया है? तो जवाब में लिखा है कि नज़्म हम नहीं जानते एक जदीद तर्ज की एक नज़्म है, इसके शायर मोन्ताले हैं, यानी कि यूजीनो मोन्ताले हैं। ज़ाहिदा ज़ैदी ने इस नज़्म का इतालवी से उर्दू में तर्जुमा किया है। यह नज़्म तीन हिस्सों पर मुश्तमिल है। तीनों हिस्सों में शायर के ख़यालात में उतार चढ़ाव आता है। नज़्म के पहले हिस्से में शायर एक तन्हा इंसान की हैसियत में नज़र आता है। वह अपने मुस्तकबिल के बारे में मुतफ़िक्र नज़र आता है, यानी कि वो अपने भविष्य को लेकर, अपने फ्यूचर को लेकर फ़िक्र में है, यानी कि टेंशन में है। अपने गैर यकीनी मुस्तकबिल के बारे में सोचकर शायर मायूस हो जाता है क्योंकि उसे अपने आने वाले कल के बारे में अंदेशा है और वह कह उठता है कि हम नहीं जानते। इस एक छोटे से जुमले से शायर ने कई तरह के अल्तबास पैदा करने की कोशिश की है। इस जुमले के ज़रिए ज़माने की अफरा तफरी, पेचीदगी और मसाइल को बलवास्ते तौर पर शायर ने पेश कर दिया है। नज़्म के दूसरे हिस्से में शायर के अंदर उम्मीद की एक किरण जागती है, उसे ज़िंदगी के कुछ उम्मीदें नज़र आने लगती हैं, उसे कुछ होने का एहसास होता है। वह तन्हाई में जो बातें सोच रहा था, वह वह जो नहीं जानता है कि मुस्तकबिल में ऐसा होगा कि नहीं, अब शायर उससे अलग हटकर सोचने लगता है और कहता है कि हाँ इतना मालूम है, जिससे उसके अंदर उम्मीद की लहर दौड़ती है, यानी कि लहर दौड़ जाती है। इस तरह शायर इस नज़्म में कई फ़िक्री मरहलों से गुज़रने के बाद आखिर में ज़िंदगी से ज़िंदगी पर उम्मीद ज़िंदगी से उम्मीद नज़र आने लगती है। यहाँ पर पर नहीं रहेगा, आखिर में ज़िंदगी से उम्मीद नज़र आने लगती है। ठीक है, दूसरा सवाल है कि इस नज़्म की शायराना खूबियों को वाज़ेह कीजिए। शायराना खसूसियत जो विशेषताएं हैं, क्वालिटी है, वो आप लोगों को बताना है। तो जवाब में लिखा गया है कि ज़ेर निसाब नज़्म हम नहीं जानते इतालवी ज़ुबान की मशहूर शायर यूजीनो मोन्ताले की एक उम्दा तख्लीक है, यानी कि इटालियन भाषा में लिखा गया ये जो नज़्म है, कविता, इसके राइटर है यूजीनो मोन्ताले, जिन्होंने ये इटालियन भाषा में नज़्म लिखा था हम नहीं जानते।
इसको हिंदुस्तानी शायर शायरा ज़ाहिदा ज़ैदी ने इतालवी ज़ुबान से मंज़ूम तर्जुमा उर्दू में किया है, यानी कि इटालियन भाषा से उर्दू भाषा में ट्रांसलेट करने का काम किसने किया है? तो ज़ाहिदा ज़ैदी ने किया है। यह एक जदीद तर्ज की नज़्म है। हैयत के एतबार से यह एक आज़ाद नज़्म है। इस नज़्म पर यूजीनो मोन्ताले को नोबेल इनाम मिल चुका है। यूजीनो मोन्ताले के पहले मजमुए ओसीडे सेपिया में बहर-रोम से मुखातिब होकर कई सिलसिले वार नज़में कही गई हैं। हर चंद के यह सब अपनी जगह मुकम्मल और आज़ाद है, लेकिन दाखिली सतह पर उनमें एक मानवी और फ़लसफ़ियाना राब्त है। मुतरजिम ज़ाहिदा ज़ैदी ने अपनी किताब संग जान मतबूआ उन्नीस सौ उन्नासी में बहर रोम सिलसिले के पांच नज़मों का मंज़ूम तर्जुमा किया है। इसी मजमुए से नज़्म हम नहीं जानते मुंतख़ब किया गया है। यह नज़्म अपनी ज़ात की तलाश से शुरू होकर कायनात और ज़िंदगी के गहरे राज को समझने की कोशिश तक फैली हुई है। मोन्ताले की इस नज़्म की अहम खुसूसियत कायनात का तवाज़ुन है, जिसे ज़ाहिदा ज़ैदी ने अपने कामयाब तर्जुमे से ज़िंदा जावेद बना दिया है। ज़ाहिदा ज़ैदी ने इस नज़्म में बहुत से सादा सलीस और रवां अल्फाज का इस्तेमाल किया है, लेकिन उसके अंदाज़ जो मानवी तहें हैं वह बहुत गहरी है। मुतरजिम की ज़ुबान भी बहुत पुरकशिश और पुरकशिश और दिलेज़ है। दिल, एक मिनट रुक जाए, यहाँ पर यहाँ पर बहुत पुरकशिश और दिल पजीर है। ठीक है। तीसरा सवाल है कि यूजीनो मोन्ताले से अपनी वाकफ़ियत का इजहार कीजिए। तो जवाब में लिखा गया है कि इतालविन इतालवी ज़ुबान की शायरी की तारीख़ में यूजीनो मोन्ताले की खुसूसियत मोहताज तारुफ़ नहीं है। उनकी अदबी खिदमात नाकाबिल फ़रामोश है। मोन्ताले का शुमार बीसवीं सदी के इतालवी ज़ुबान के अज़ीम शुअरा में होता है। यूजीनो मोन्ताले की पैदाइश अट्ठारह सौ छियानवे ईस्वी में जिनेवा में हुई थी। उन्होंने पहले मौसीकी और इतालवी अदब की तालीम हासिल की, जिसे उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में पहली आलमगीर जंग के दौरान जबरी मिलिट्री सर्विस के वजह से मोन्ताले को नामुकम्मल छोड़ना पड़ा। उन्होंने अपनी उम्र का बड़ा हिस्सा फ्लोरेंस में गुजारा। उन्नीस सौ छब्बीस से लेकर उनतीस तक वह फ्लोरेंस में एक इशाअती अदारे की ज़िम्मेदार बनकर क़याम पज़ीर रहे। फिर कई अखबार और अखबार और जरीदों में उन्होंने कालम नवीसी और अदारत के फ़राइज़ अंजाम दिए। इतालवी ज़ुबान की इस बेहतरीन शायर यूजीनो मोन्ताले का पहला शेरी मजमुआ सिर्फ उन्नीस साल की उम्र में उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में शाये हुआ। शायरी के साथ उनके मज़ामीन भी शाये होते रहे। उन्होंने शेक्सपियर और दीगर फ़नकारों के कारनामों का इतालवी ज़ुबान में तर्जुमा किया है। उन्नीस सौ सड़सठ में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से उन्होंने डी लिट की एज़ाज़ी डिग्री से नवाजा गया और उन्नीस सौ पचहत्तर में नोबेल इनाम से नवाजा गया। मोन्ताले इतालवी रिवायात के साथ बदलती हुई दुनिया से वाकिफ़ रहना अपने लिए लाज़िम समझते थे। उनके यहाँ सियासी ताबीरात भी बहुत सुलझे हुए अंदाज़ में शेरी इज़हार की शक्ल में नज़र आती है।
अब यहाँ से ज़रा कवायद यानी कि ग्रामर से क्वेश्चन पूछ दिया गया है। सबसे पहला सवाल है कि नीचे दिए गए हम सौत अल्फाज के मानी लिखिए, यानी कि एक जैसे अल्फाज हैं, एक जैसे प्रोनाउंसिएशन में ये बिल्कुल सेम है, जैसे कि सदा और सदा दोनों का प्रोनाउंसिएशन यानी कि तलफ़्फ़ुज़ सेम है ना, तो इनका आप लोगों को जो है ना मानी लिखना है। ये एक दूसरे के हम सौत अल्फाज हैं, यानी कि इन दोनों का मतलब यहाँ पर जो दोनों लफ्ज़ दिए गए हैं वो एक दूसरे के प्रोनाउंसिएशन में बिल्कुल सेम है। जैसे कि सदा, इस सदा का मतलब होता है आवाज़ और इस सदा का मतलब होता है हमेशा, तो दोनों को एक ही जैसा पढ़ा जा रहा है। उसी तरीके से खाना, खाना का मतलब होता है मतलब जो हम लोग भोजन करते हैं, और एक ये होता है खे से खाना, इसका मतलब होता है घर। निडर का मतलब होता है मन्नत, बाद का मतलब होता है हवा, नज़र का मतलब होता है, एक मिनट रुकिए, यहाँ पर निडर में बोल दी, सॉरी, नज़र है, और नज़र का मतलब होता है मन्नत, और नज़र का मतलब होता है निगाह। मतलब अगर ज़े से रहा तो वो हो जाएगा नज़र का मतलब मन्नत, और ज़ो से रहेगा तो इस नज़र का मतलब हो जाएगा निगाह। इस बाद का मतलब होता है हवा, और इस बाद का मतलब होता है बाद, यानी कि कुछ समय बाद। इस सहन का मतलब होता है आंगन, और इस सहन का मतलब होता है बर्दाश्त करना। उसी तरीके से दूसरा सवाल है कि दर्ज ज़ैल अल्फाज के मुतज़ाद लिखिए, तो मुतज़ाद आप लोग को लिखना है, यानी कि अपोजिट वर्ड। पो, पोशीदा का अपोजिट क्या होगा? ज़ाहिर। ज़िंदगी का अपोजिट मौत। खामोशी का उल्टा हंगामा। मुसर्रत का उल्टा यानी कि मुतज़ाद गम। मुमकिन का नामुमकिन। तारीख का रोशनी। जुदा का साथ। ये हो गया आंसर।
तो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का चार चैप्टर, चैप्टर नंबर 14, 15, 16 एंड 17, इन चारों चैप्टर का सारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए। I hope आप लोगों को हर एक क्वेश्चन का आंसर समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो अगले वीडियो में मैं उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूं। बाकी जो कुछ भी समझाया गया है समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें, फटाफट लाइक कर दे अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए अभी तक शेयर भी नहीं किए हैं तो। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना है, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।